दादी माँ। आज हम इस चैप्टर के प्रश्नोत्तरों का अभ्यास करेंगे। तो पहला प्रश्न इस प्रकार है। लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की ओर किन किन बातों की याद आ जाती है? यानी जो लेखक है, उनको अपने दादी माँ के साथ जो वक्त बिताया है, उसके साथ साथ और बचपन की कौन कौन सी बातें याद आने लगती है। इसका उत्तर इस प्रकार है कि जब लेखक को ज्ञात हुआ कि दादी माँ की मृत्यु हो गई तो उसके सामने दादी माँ की सभी यादें सजीव होने लगी। साथ ही साथ उसे अपने बचपन की स्मृतियाँ, गंधपूर्ण झाग भरे जलाशय में कूदना, बीमार होने पर दादी का दिन रात सेवा करना, किशन भैया की शादी पर औरतों द्वारा गाए जाने वाले गीत और अभिनय के समय चादर ओढ़कर सोना और पकड़े जाना, रामी चाची की घटना आदि ये सारी बातें याद आने लगी। यानी जब लेखक को ज्ञात हुआ कि उनकी दादी की मृत्यु हो गई है तो उन्हें दादी माँ के साथ बिताए सारा वक्त याद आने लग गया। और अपने यार दोस्तों के साथ जलाशय में कूदना, नहाना, वहाँ पर बीमार हो जाना, फिर दादी माँ का उनकी सेवा करना, किशन भैया की शादी में मौज मस्ती करना, अभिनय के समय चादर ओढ़ कर सो जाना, पकड़े जाना और रामी चाची की घटना, ये सारी उन्हें याद आने लगी। अब अगला प्रश्न है, दादा की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति खराब क्यों हो गई? यानी जो दादा थे लेखक के, उनकी मृत्यु के बाद उनके घर की आर्थिक स्थिति खराब क्यों हो गई? यानी उनके पास पैसे की कमी क्यों हुई? इसका उत्तर इस प्रकार है, दादा की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति खराब हो गई, क्योंकि लेखक के पिताजी ने कपटी मित्रों और गलत शुभचिंतकों की संगति में सारा धन नष्ट कर डाला। दादा के श्राद्ध में भी दादी माँ के मना करने के बावजूद भी लेखक के पिताजी ने बेहिसाब दौलत व्यर्थ की। यह संपत्ति घर की नहीं थी, कर्ज में ली गई थी। इसी वजह से घर की माली हालत डावाडोल हो गई। यानी जब दादाजी की मृत्यु हुई तो लेखक के पिताजी, जो कि कुछ कपटी मित्रों और कुछ गलत शुभचिंतकों की संगत में थे, उन पर उन्होंने सारा धन व्यर्थ कर दिया, नष्ट कर लिया। और जब दादा जी का श्राद्ध किया, उसमें भी बहुत ज़्यादा धन खर्च किया, जबकि दादी माँ ने उन्हें मना किया था, क्योंकि वह संपत्ति उनकी खुद की नहीं थी, वह कर्ज में ली हुई थी। इसी वजह से कर्ज चुकाते चुकाते घर की हालत डावाडोल हो गई। अब अगला प्रश्न है, दादी माँ के स्वभाव का कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? यानी जो दादी माँ थी, उनमें कौन सी बात आपको सबसे अच्छी लगती है उनके स्वभाव की और क्यों लगती है?
इसका उत्तर है, दादी माँ के स्वभाव में अनेक पक्ष थे, जैसे लोगों की सेवा करना, परोपकारी व सरस स्वभाव, संरक्षणी और कभी-कभी कठोरता भी देखने को मिलती थी उनके स्वभाव में। इन सभी स्वभावों में मुझे दादी का सहृदयता और कोमलता वाला पक्ष सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि लेखक के बीमार होने पर दादी द्वारा उनकी सेवा करना, यानी जो दादी माँ थी उनके स्वभाव में बहुत से पक्ष थे। वो कभी कठोर हो जाती थी, कभी मृदुल बन जाती थी, लेकिन उनमें मुझे सबसे अच्छा लगता है उनका कोमल और सहृदयता वाला, जो कि कहाँ दिखता था, जब लेखक बीमार हुआ तो उन्होंने उनकी सेवा करी और रामी चाची की बेटी की शादी पर उनकी सहायता करना, उसका पिछला बकाया ऋण माफ करना, पिताजी की आर्थिक तंगी को देखकर दादा की निशानी सोने का कंगन उन्हें देना आदि दर्शाता है कि दूसरों की मदद करना ही उनके जीवन का प्रमुख उद्देश्य था। इन्हीं के कारण वे दूसरे को मन जीतने में सदैव सफल रहे। यानी जो रामी चाहती थी उनकी बेटी की शादी पर उन्होंने आर्थिक सहायता करी और उनका पिछला ऋण भी माफ कर दिया। जब पिताजी की आर्थिक तंगी ज़्यादा हो गई तो उन्होंने सोने के कंगन निकाल के दे दिए, इन्हें बेच आओ क्योंकि आर्थिक तंगी ज़्यादा हो गई। लेकिन वो दादा की निशानी थे, फिर भी उन्होंने उसकी फिक्र ना करते हुए वो कंगन उन्हें दिए। यही दर्शाता है कि उनका जीवन का उद्देश्य सिर्फ दूसरे लोगों की मदद करना था, इसी कारण वे सभी का मन जीतने में सफल रहती थी। तो बेटा हमने आज इसके सारे प्रश्न उत्तर कर लिए हैं, आप सभी इनको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखें और याद करें। ठीक है बच्चों, थैंक यू.